नमस्कार मैं हूँ सपना सिंग आप देख रहे हैं प्राइम टीवी उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनों में गोमती नदी के किनारे पर बना एक ऐसा आस्था का प्रतीक है जिसकी भव्विता अद्बूत है और खुबसूरती ऐसी की मन मोहले हम बात कर रहे हैं हनमन धाम मंदिर की जिसमें छोटी बड़ी कुल मिलाकर एक लाग से भी उपर हनमान जी से जुड़ी मूर्तियां हैं इस धाम से आपको गोमती नदी बहती दिखाई देगी साथ ही मैटो पुल भी दिखाई देगा ये सब इस मंदिर की सुन्दरता को और ब स्था भी है सामने गोमती नदी कुल मिलाकर आप एक प्राकर्तिक दिव्य बातावरण को देख पाएंगे आईए आपको हम अपनी इस रिपोर्ट में सैर कराते हैं हनमन धाम मंदिर की मन शान्त हो प्राकर्तिक वातावरण में आख बंद कर बैठने को व्याकुल हो रहे हैं इश्वर भक्ति में लीन होने के लिए शान्त माहौल की तलाश है तो पहुट जाए राजधानी के हनुमन धाम शहर के बीचों बीच बेगम हजरत महल पार्क से मोती महल लौन की तरफ आते वक्त बीच में हनुमन धाम का बोर्ड आपको दिख जाएगा चंद सीधिया छोटा सा दर्वाजा आपको एक बारगी भ्रमित करेगा मंदिर की भव्यता को लेकर परंदर पहुशने के बाद आपके सारे भ्रम दूर हो जाएंगे और आपका अचम्भित होना तैमानिये चलिए आपके जाने से पहले हम आपको सैर करवाते हैं हनुमन धाम की सैर से पहले एक बात और यहाँ छोटे बड़े सब मिलाकर आपको सवा लाख हनुमान जी दिखेंगे जिनका आशिरवाद आपको मिलेगा उत्तरप्रदेश की राजधानी लखनव यू तो तमाम एतिहासिक मंदिरों और इमारतों के लिए जाना जाता है लेकिन लखनव में एक ऐसा धाम है जिसमें राम भक्त हनुमान के सवा लाक रूपों के एक साथ दर्शन होते हैं बजरंग बली यहाँ पर अपने भक्तों को अलग-अलग रूपों में दर्शन देते हैं यही नहीं ये धाम लखनव का एक बड़ा टूरिस्ट हब बन गया है इसका उदखाटन 6 जुलाई 2022 को उत्तरप्रदेश की मुख्य मंत्री योगी आदितिनाथ ने किया था याश्रम करीब 400 साल पुराना है जिसका सौंदरिय करण कराया गया है यहाँ पर हनुमान की 400 साल पुरानी गर्ब्रिह में एक प्रतिमा है जोकी बेहद अलौकिक और अद्भुध है हनुमन्त धाम करीब 7 भीगा में फैला हुआ है इस धाम की खूबसूर्ती यह है कि यहाँ पर सवालाख हनुमान की छोटी बरी प्रतिमाएं स्थापित है सभी प्रतिमाओं की मुद्राएं और आकार अलग-अलग है सबसे बड़ी खासियत यह है कि यहाँ पर 108 फीट लंबी हनुमान की मूर्ती भी स्थापित है जो की पर्याटकों को अपनी ओर आकर्शित करती है हमारी खास रिपोर्ट में इतना ही देखते रहें प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार